दोस्तों, आप सभी का मोस्ट welcome है हमारे इस चैनल पर। मैं हूं आपका दोस्त Astrologer Sunil Shastri और आप देख रहे हैं ज्योतिष से जुड़ी संबंधित कुछ एडिशनल स्पेशल बातें। तो आइए जानकारी लेते हैं आज के इस वीडियो में दोस्तों, और आपके लिए लेके आया हूं कि बृहस्पति जब कुंडली के लग्न कुंडली के छठवें घर में जब बैठ जाते हैं तो किस तरह का फल आपको दे सकते हैं। दोस्तों, Jupiter in 6th house की प्लेसमेंट आपके लिए शुभ होगी अथवा अशुभ होगी, ये सारी जानकारी हम ले लेते हैं आज के सेशन में। तो दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अब हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली इस तरह की वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको हम दे सकें सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज के इस सेशन को।
श्री राम जय राम जय जय राम जय राम।
प्रिय दर्शकों, आइए जानते हैं jupiter in 6th house की प्लेसमेंट के बारे में क्या शुभ और अशुभ फल आपको दे सकता है। दोस्तों, जिन भी स्त्री व पुरुष की कुंडली में 6th house में, कुंडली के छठे घर में यदि देवगुरु बृहस्पति हैं तो वहां पर आपके लिए फल शास्त्र जो कहता है उसे हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बता रहे हैं। दोस्तों, शास्त्र जो है कहता है 6th house के बृहस्पति के लिए कि करिहय्यश्चाकृशांगतनुर्भवेज्जयति शत्रुकुलं रूपके गुरो रिपुगृहे यदि वक्रगते गुरो रिपुकुलात् भयमातानुते विभो। दोस्तों, शास्त्र के कहने का मतलब है और श्लोक के माध्यम से शास्त्र दर्शाता है कि छठवें भाव में जिन पुरुष अथवा नारी के देवगुरु बृहस्पति बैठे हैं, प्लेसमेंट है Jupiter in 6th house की, तो आपके लिए बृहस्पति यहाँ पर कृशकाय शरीर को देते हैं, यानी कि आपके शरीर को काफ़ी नुकसान, यानी कि बहुत पतला शरीर, दुबला शरीर और शरीर में काफ़ी तरह की खासकर वात रोग से संबंधित आपको प्रॉब्लम दे सकते हैं। शरीर में काफ़ी तरह की परेशानियां, अस्वस्थता आपको दे सकते हैं। आ, और लेकिन फिर भी आपका मनोबल इतना अच्छा हो सकता है कि शत्रुओं पर आप बहुत ही हैवी यानी कि भारी पड़ने वाले होते हैं, समस्त शत्रुओं को जीतने वाले ऐसे व्यक्ति होते हैं। यदि गुरु शत्रु ग्रह में हो, यानी कि Sixth House में, और यदि गुरु कर्क के नहीं हैं अथवा नीच के हैं तो वहाँ पर जो है आपको देवगुरु बृहस्पति शत्रुओं से बहुत भय दे सकते हैं, यानी कि शत्रु आपको नुकसान कर सकते हैं। दोस्तों गुरु जो है ठीक जहाँ उच्च के होते हैं कर्क में, वहीं से नीच के सातवीं राशि में होते हैं, जैसे कि कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु और मकर में। मकर में आकर के नीच के हो जाते हैं। खासकर यदि टेंथ अंक को लिए हुए अगर Sixth House में है तो वहाँ पर आपको शत्रुओं से बहुत ज़्यादा भय होता है और शारीरिक बहुत ज़्यादा कष्ट होता है दोस्तों। तो इस तरह की बीमारियाँ जो है आपके जीवन में दे सकते हैं। बृहस्पति शारीरिक प्रवृत्ति को अच्छा तब रख सकता है जब खासकर मकर राशि का ना हो और राशियों में यदि है, जैसे कि देवगुरु बृहस्पति के शत्रु जो है, जैसे कि मैंने आपको बताया है बुध की राशि कन्या मिथुन और शुक्र की राशि वृष तुला, इनके साथ में ही मकर राशि, ये पांच राशियों के अंतर्गत यदि Sixth House में बैठे हैं तो वहां पर आपके शरीर को काफ़ी सारा कष्ट दे सकते हैं, अथवा या फिर आपको जो है इनके अलावा आपको बहुत अच्छी प्रवृत्ति और अच्छा शरीर को देने वाले यहाँ पर होते हैं, शरीर को हिष्ट पुष्ट करने वाले होते हैं, निरोगी बनाते हैं। और शुभ बृहस्पति यदि षष्ठम में बैठे हैं तो शरीर में दुर्बलता नहीं बल्कि शक्तिशाली और बल पराक्रम ऐसे व्यक्तियों के होता, होता है। बहुत ही मीठा बोलने वाले, सदाचार को अपने जीवन में रखने वाले, पराक्रमी होते हैं, किसी से न डरने वाले, विवेकवान होते हैं, हृदय से बहुत ही उदार लोगों के प्रति होते हैं, अच्छे कर्म करने वाले होते हैं, समाज में, परिवार में, कुटुंब में बहुत ही मान्य और सम्मानित व्यक्ति होते हैं, लेकिन प्रतापी होते हैं, अपने कर्मों से संसार में जाने जाते हैं, विद्वान होते हैं, बहुत अच्छे पढ़े लिखे एजुकेटेड फैमिली से होते हैं और ख़ुद भी बहुत ही अच्छे एजुकेटेड होते हैं। आप जो है आपको ज्योतिष में भी बहुत अच्छी रुचि रुचि हो सकती है, तंत्र मंत्र साधनाओं में आपको बहुत अच्छी रुचि हो, हो सकती है, आध्यात्म में आप लगे रहते हैं, आध्यात्मिक कर्म और शुभ कर्मों में आप प्रवृत्त रहते हैं, संसार के विषय वासनाओं से काफ़ी दूर और विरक्त रूप में आपका जो है नेचर प्रवृत्ति बनती है। अच्छे बृहस्पति की प्लेसमेंट यदि Sixth House में है दोस्तों, अच्छी राशिगत है, तो वहाँ पर आप अनेक प्रकार के जैसे कि मंत्र मारण, उच्चाटन इत्यादि जो मंत्र होते हैं उनमें आप बड़े कुशल होते हैं, वैदिक मंत्र आपको आते हैं और इसीलिए लोग जो है आपको संशय की नज़र से भी कई बार देख सकते हैं। आपके पूजा पाठ को देख करके कई बार लोग आपके बारे में गलत भी सोच सकते हैं। आप शत्रुओं को दूर करने वाले, शत्रुओं को भगाने वाले, शत्रुओं पर भारी पड़ने वाले ऐसे व्यक्ति हैं। उम्र के चालीसवें वर्ष में आप जो है शत्रु भय से काफ़ी कष्ट पा सकते हैं। शत्रु आपका कोई ना कोई नुकसान कर सकते हैं।
राजकर्म और विवादों में भी कई बार आप पड़ जाते हैं, लेकिन उसमें बहुत जल्दी ही आप विजय, आपकी विजय होती दिखाई देती है। अशुभ दशा की अवधि में बृहस्पति यह स्थिति मामा और भाइयों के लिए बहुत ही कठिन कारक बना देता है। गुरु, भाई, बहन और मामा, ये इन सबको आपके बृहस्पति सिक्स होने से आपको बहुत ही, इन लोगों को बहुत ही शुभ लाभ की प्राप्ति होती है। आप एक यशस्वी पुरुष हैं, आप एक विख्यात अपने जीवन में अपने कर्मों के द्वारा होते हैं। आपके अंदर जो कलाएं हैं उनके कारण आप बहुत विख्यात होते हैं। आपका जो एजुकेशन है लोगों के बहुत अच्छे काम आती है और अपने काम को देर से भले ही आप करते हैं लेकिन पूरा करने की और पूरा करते ही हैं, इसीलिए आपका सम्मान करते लोग नहीं थकते। और दोस्तों, काम चाहे कोई भी हो, किसी भी काम में आप पीछे नहीं हटते, समस्त कामों को बहुत भली भांति आप आ, कर लेते हो। आपको पुत्र और पौत्रों को देखने का सौभाग्य जीवन में मिलता है, यानी कि बहुत लंबी आयु आपकी होती है और अच्छी आयु होती है। संगीत में आपकी बहुत अच्छी रुचि होती है। अपनी स्त्री पक्ष से या फिर पुरुष पक्ष से आपको बहुत अच्छा फायदा होता है। आपके जीवन में अच्छे नौकर चाकर, धन दौलत इत्यादि होती है। और यदि आप चिकित्सा से कोई काम से जुड़े हैं, यानी कि हॉस्पिटल यानी कि मेडिकल से, मेडिकल लाइन से यदि आप संबंधित कोई कार्य करते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही यश और मान सम्मान को देने वाला होता है। आपके हाथ से कोई भी कार्य यदि कोई होगा तो वो निश्चित रूप से hundred percent, hundred one percent आपको जो है सम्मान और वो कार्य पूर्ण होगा, अच्छा होगा। तो इसी प्रकार से बृहस्पति आपको छठवें में बैठ करके बहुत ही शुभ लाभ प्रदान करता है। दोस्तों, आपकी कुंडली में और भी ग्रह किस प्लेसमेंट में बैठे हैं, उनका क्या शुभ अशुभ फल है, बृहस्पति का या अन्य ग्रहों के रेमेडीज़ को जानने के लिए, सॉल्यूशंस को जानने के लिए, आपका ज्योतिष का कोई अगर कोई प्रॉब्लम बन रहा है तो उसका सॉल्यूशन क्या होगा, ये सभी जानकारियों को प्राप्त करने के लिए आप स्क्रीन पर दिए नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं और कॉल करके हम आपको सभी प्रकार की जानकारियां देंगे। जो भी आपके प्रेडिक्शन जानना है, एनालिसिस करवाना है या और भी कोई पूजा पाठ से इत्यादि से संबंधित कोई कार्य अनुष्ठान करवाना है, वो सबसे संबंधित जो है आपको हम जानकारी देंगे। सो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के जरिए। तब तक के लिए जय Shri Krishna। Thanks for watching this video. जय श्री कृष्णा।